जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, जब से टूर ऑफ़ ड्यूटी या अग्निपथ भर्ती योजना के ज़रिए जवानों को सेना में भर्ती करने का कॉन्सेप्ट आया है, तब से युवाओं में एक चिंता बनी हुई है कि कहीं टूर ऑफ़ ड्यूटी के आने से उनकी रेगुलर आर्मी की भर्तियाँ जैसे एआरओ रिलेशन या टीए भर्तियाँ कहीं बंद तो नहीं हो जाएँगी। दोस्तों, कई मीडिया रिपोर्ट्स ने इस बात को हाईलाइट भी किया है। दोस्तों, एक रिपोर्ट में कहा गया है कि टूर ऑफ़ ड्यूटी सेना की मौजूदा भर्ती प्रक्रिया का स्थान नहीं लेगी। दोस्तों, इससे यह स्पष्ट होता है कि सेना की रेगुलर भर्तियाँ जैसे एआरओ रिलेशन टीए जैसे पहले से चलती आ रही हैं, वैसी ही आगे भी चलती रहेंगी। टूर ऑफ़ ड्यूटी का रेगुलर भर्तियों पर कोई असर नहीं पड़ेगा। टूर ऑफ़ ड्यूटी की भर्ती सेना में एक अलग से भर्ती होगी। चलिए अब इसके दूसरे पहलू पर भी चर्चा करते हैं। दोस्तों, कई बड़ी मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार टूर ऑफ़ ड्यूटी के ज़रिए सेना में बड़े स्तर पर जवानों की भर्ती की जाएगी। हर साल टूर ऑफ़ ड्यूटी की भर्ती के ज़रिए भारत की तीनों सेना, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में 45 से पचास हज़ार जवानों को भर्ती किया जाएगा तथा साल में दो बार हर छह छह महीने के अंतराल पर टूर ऑफ़ ड्यूटी की भर्ती का आयोजन करने की भी बात कही गई है। दोस्तों, अगर इतने बड़े स्तर पर सेना में हर साल टूर ऑफ़ ड्यूटी की भर्तियों का आयोजन किया जाएगा तो फिर सेना के अंदर खाली पड़ी वैकेंसीज को अधिकतर टूर ऑफ़ ड्यूटी के ज़रिए भर्ती हुए जवानों से ही भर लिया जाएगा। दोस्तों, टूर ऑफ़ ड्यूटी के नियम के अनुसार चार साल की सर्विस के बाद 25 फ़ीसदी जवानों को सेना में परमानेंट कर दिया जाएगा। अगर वैकेंसीज खाली रहती हैं तो वहीं पिचहत्तर फ़ीसदी जवानों को सेना से रिटायर कर दिया जाएगा। दोस्तों, इन पिचहत्तर फ़ीसदी जवानों में कई जवान ऐसे होंगे जो कि सेना में परमानेंट होने की काबिलियत रखते हो, लेकिन अगर परमानेंट होने के नियमों को कड़ाई से नहीं बनाया गया या उनका कड़ाई से पालन नहीं किया गया तो हो सकता है कि इन पिचहत्तर फ़ीसदी जवानों में से कई जवान सेना में परमानेंट होने से चूक जाएँ। दोस्तों, अगर बड़ी संख्या में युवा टूर ऑफ़ ड्यूटी की भर्तियों में शामिल होते हैं और अगर इस भर्ती को अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है तो TOD के ज़रिए सेना में हर साल जिन पचास हज़ार जवानों को भर्ती करने की योजना सरकार ने बनाई है, आगे आने वाले समय में इन भर्तियों की संख्या और भी अधिक बढ़ाई जा सकती है। दोस्तों, इसका रिज़ल्ट यह निकलेगा कि आगे आने वाले समय में सेना की सारी खाली पड़ी वैकेंसीज को टूर ऑफ़ ड्यूटी के ज़रिए भर्ती हुए जवानों से ही भर लिया जाएगा। अगर TOD के ज़रिए सेना में भर्ती हुए जवानों से ही सारी वैकेंसीज भर ली जाएँगी तो हो सकता है कि आगे आने वाले समय में सेना की रेगुलर भर्तियाँ जैसे एआरओ रिलेशन और टीए भर्तियों का आयोजन कम देखने को मिले। और अगर रेगुलर भर्तियों का आयोजन होता भी है तो हो सकता है कि आगे आने वाले समय में इन भर्तियों में हमें कम वैकेंसीज देखने को मिले, क्योंकि सारी वैकेंसीज तो टूर ऑफ़ ड्यूटी का एक बड़े स्तर पर आयोजन करके टूर ऑफ़ ड्यूटी से भर्ती हुए जवानों से ही भर ली जाएँगी। दोस्तों, हो सकता है टूर ऑफ़ ड्यूटी योजना को युवाओं की तरफ़ से एक अच्छा रिस्पांस मिलने पर सरकार पैसा बचाने के चक्कर में सेना की रेगुलर एआरओ रिलेशन टीए भर्तियों के आयोजन को कम कर दे या बंद ही कर दे, क्योंकि पैसा बचाने के चक्कर में सरकार सेना के कई भर्ती नियमों में बदलाव करती जा रही है। दोस्तों, यह मेरी व्यक्तिगत राय है, इस पर आपकी क्या राय है आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और टूर ऑफ़ ड्यूटी का सेना की रेगुलर एआरओ रिलेशन टीए भर्तियों पर क्या असर पड़ेगा ये तो आगे आने वाला समय ही बताएगा। दोस्तों, अगर आप भी Sena bharti की तैयारी करते हैं तो अपनी तैयारी को कंटिन्यू करते रहें, किसी भी हालत में किसी भी परिस्थिति में अपनी तैयारी को बंद ना करें। दोस्तों, Sena bharti की अपडेट्स के लिए आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।